आज माहौल चल रहा है, जैसा कि बीजेपी का रुझान है या महाविकास अघाड़ी का रुझान है। इससे पहले के जो लोकसभा इलेक्शन था तो वो टाइम पे शरद पवार जी की भी एक हवा उड़ी थी कि ये कहीं ना कहीं बीजेपी को आगे जाके समर्थन करेंगे। जिस तरह से पॉलिटिक्स की एक उथल पुथल हुई है तो कहीं ना कहीं इसमें कार्यकर्ता डैमेज हो गए, आपसी रिलेशन खराब हो गए, एक पार्टी से दो पार्टी बन गई। इस बारे में नरेंद्र मोदी जी का एक नारा है, अब की बार चार सौ पार, और आपकी महाविकास अघाड़ी का एक नारा है, अब की बार तड़ी पार। मुझे आप ये बताइए, मुंबई नॉर्थ सेंटर में जो रुझान चल रहा है तो इस टाइम पे यहाँ पे बीजेपी का है या महाविकास अघाड़ी? कहीं ना कहीं हिंदुस्तान की ये नागरिक हर कोई जान गए हैं कि ये एक सपना दिखाई जैसी बात।
ऐसा लग रहा है कि मुंबई में राष्ट्रवादी की थोड़ी ताकत कम, एक भी उम्मीदवार नहीं है। भाजपा ने जिस तरह जिस तरह से सरकार गिराई, ये लोगों में एक बहुत बड़ी नाराजगी है। महाराष्ट्र गंदी तरीके की राजनीति इसके पहले कभी नहीं हुई थी महाराष्ट्र में। तो छत्रपति शिवाजी महाराज के साथ तो मराठा के साथ मुस्लिम मुस्लिम लोगों की भी संख्या थी बहुत। पवार साहब कभी भी बीजेपी के साथ नहीं जाएंगे, कभी भी। आज एक महीने से हमारे दोनों भाई में बातचीत नहीं है। ऐसे बहुत सारे कार्यकर्ता, लेकिन आज ऐसा हुआ है कि कार्यकर्ता एक दूसरे का मुंह नहीं देखते। तो भाजपा भाजपा का जो आज दो जन नेतृत्व कर रहे हैं दिल्ली में, उनकी जो राजनीति है वो राजनीति को तड़ीपार कर। पांच सौ रुपए का राशन दोगे और सात सौ रुपया गैस का लोगे, ये क्या मतलब? लोकसभा में एक अच्छी कैंडिडेट लोग चुन के भेजेंगे वर्षाताई गायकवाड़ के माध्यम से। वो एक से एक टक्का बोलता हूँ, मुंबई की छह की सीट, सीट और एक नंबर से इधर से वर्षाताई गायकवाड़ जीत के आएगी।
इन दोस्तों, Real News of India में आपका स्वागत है। मैं सलीम सैयद। आज हम लोग आए हैं महाविकास अघाड़ी के जो बैकिंग सपोर्ट, जो मेजर सपोर्ट शरद पवार जी की जो पार्टी है, उनके खास हम खास जो करीबी है संदेश धुवाली, उनसे हम इस इलेक्शन का जो लोकसभा इलेक्शन चल रहा है, 20 मई को जो मतदान होना है, तो यहाँ पे महाविकास अघाड़ी एक अलग ही रुझान चल रहा है। तो इलेक्शन के सिलसिले में हम बातचीत करेंगे और शरद पवार जी के बारे में कुछ जानने की कोशिश करेंगे और आते वक्त आने वाले दिनों में ये लोगों का, का क्या रुझान होगा और क्या होमवर्क है, इस सिलसिले में बात करेंगे। हमारे साथ है संदेश धुवाली। आइए हम संदेश धुवाली जी से बात करते हैं कि इस विषय में क्या बोलना चाहेंगे। संदेश जी, हमारे चैनल में आपका स्वागत है। जिस तरह से आज माहौल चल रहा है, जैसा कि बीजेपी का रुझान है या महाविकास अघाड़ी का रुझान है, किसकी हवा ज़्यादा चल रही है, इस बारे में आप बताएंगे?
मैं तो महाराष्ट्र के बारे में बोल नहीं सकता हूँ। हालांकि मैं महाराष्ट्र में संगठक सचिव हूँ, लेकिन मैं मुंबई में काम कर रहा हूँ। मुंबई में मैं छः जिलों में घूम चुका हूँ और यहाँ का मैं इस लोकसभा वर्षाताई के इसमें मैं समन्वय करके हूँ। तो मुझे तो ऐसा लग रहा है कि मुंबई में राष्ट्रवादी की थोड़ी ताकत कम है ज़रूर, लेकिन ये ताकत पहले नहीं इतनी कम नहीं थी जितनी हम अभी सोच रहे हैं। ये शरद पवार की विचारधारा को लेके चलने वाले सालों से यहाँ पे कोकण के लोग, सातारा सांगली के लोग यहाँ पे बहुत सारे हैं।
लेकिन हमारा एक भी उम्मीदवार नहीं है। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि छः के छः सीट महाविकास आघाड़ी जीत सकती है, क्योंकि यहाँ पे आपने देखा है कि उद्धव बाला साहब ठाकरे है, उन्होंने जो मुख्यमंत्री थे खुद बीमार थे, उस वक्त उन्होंने कोविड में जो लिए अच्छे डिसीजंस, उनकी वजह से आज उनको ऑल ओवर वर्ल्ड में उन्हें जाना जाता है, कोविड किंग जाना जाता है। तो उसके बाद उन्होंने जो भाजपा ने जिस तरह जिस तरह से सरकार गिराई, तो लोगों में एक बहुत बड़ी नाराज़गी है महाराष्ट्र में। स्वाभिमान उनका टूट चुका है कि ये इस इस महाराष्ट्र में ऐसा कभी नहीं हुआ था। ये ऐसी ये ये गंदी तरीके की राजनीति इसके पहले कभी नहीं हुई थी महाराष्ट्र में। पाँच साल भले हम भी पाँच साल कभी बाहर थे सत्ता से, पवार साहब बाहर थे, कांग्रेस बाहर थे, लेकिन इस तरह की राजनीति राजनीति कभी हुई नहीं है। देखो क्या होता है, इलेक्शन के वक्त में किसी को टिकट नहीं मिलता है और कोई पार्टी छोड़ के जाता है तो उसके लिए लोग एक्सेप्ट करते हैं कि काम करने वाला आदमी है, इसको टिकट नहीं मिला इसलिए गया है। लेकिन चुन के आने के बाद जब मैंने वोट डाला था कांग्रेस को और आज वही अगर कांग्रेस का बीजेपी में जा रहा है तो मैंने तो बीजेपी के खिलाफ वोट डाला है, तो मैं तो बीजेपी की विचारधारा से नहीं हूँ, मैं हूँ रिपब्लिकन। मुझे ऑल इंडिया रिपब्लिकन लोग चाहिए इस देश में, क्योंकि ये देश जब स्वतंत्र हुआ था उस वक्त सभी जाति धर्म के लोग थे। और महाराष्ट्र का बोलना है तो छत्रपति शिवाजी महाराज के साथ तो मराठा के साथ मुस्लिम मुस्लिम लोगों की भी संख्या थी बहुत ज़्यादा, और बहुत सारे ऐसे समाज उनके साथ जुड़े थे स्वतंत्र के लिए। तो ये महाराष्ट्र में ये ऐसा नहीं हो सकता है।
इससे पहले के जो लोकसभा इलेक्शन था तो वो टाइम पे शरद पवार जी की भी एक हवा उड़ी थी कि ये कहीं ना कहीं बीजेपी को आगे जाके समर्थन करेंगे, इस बारे में आप क्या बोलना चाहें?
ये तो मुझे पक्का मालूम है कि पवार साहब कभी भी बीजेपी के साथ नहीं जाएंगे, कभी भी। और ये लोग ऐसे क्यों बोल रहे हैं कि 2014 में पवार साहब ने एक स्टेटमेंट दिया था कि स्थिर सरकार के लिए मैं बीजेपी को बाहर से समर्थन दूंगा।
बरोबर।
वो उसका संबंध आज तक लोग जोड़ते आए 10 साल से कि ये पवार साहब कभी भी बीजेपी के साथ जा सकते। बीजेपी के साथ अगर जाना था तो अजीत दादा ने जब अर्ली मॉर्निंग जो शपथ विधि लिया था उस वक्त भी पवार साहब जाते थे, अगर उनके दिल में होता तो। उस वक्त अजीत दादा को भी ये मालूम था कि ये सरकार राष्ट्रपति राजवट हटाने के लिए ही करना है, क्योंकि आप बोलो, आपको मालूम है अजीत दादा का प्रशासन के ऊपर कितना पकड़ है। लेकिन जिस दिन शपथ विधि हुआ, देवेंद्र फडणवीस 3 दिन मंत्रालय में थे, अजीत दादा गए, क्यों नहीं गए?
बरोबर।
तो ये एक खेल था, वो अजीत दादा को मालूम था। आज भले वो नहीं बोल रहे, हम सामान्य कार्यकर्ताओं को कार्यकर्ताओं को भी नहीं मालूम है, लेकिन मेरा पक्का ये ऐसा कहना है कि उस वक्त उस वक्त वो खेलता है, नहीं तो अजीत दादा भी साथ में जाते थे मंत्रालय। कि पवार साहब के बारे में जो गलत बोला जा रहा था कि 2014 में पवार साहब ने उनको समर्थन बाहर के दे, कि उस वक्त अगर पवार साहब वो स्टेटमेंट नहीं देते तो उसी वक्त भाजपा की अकेले की सरकार बन सकती थी, क्योंकि सबसे छोटी पार्टी हमारी थी एनसीपी, वो 2014 में टूट जाती थी।
बरोबर।
पवार साहब ने एक स्टेटमेंट देके, मुझे ऐसा लगता है कि पवार साहब ने एक स्टेटमेंट लेके हमारी पार्टी को एकजुट रखा, क्योंकि उसके बाद अगर बीजेपी, उसके बाद भी अगर ये बीजेपी अगर एनसीपी तोड़ने जाती थी तो एनसी बीजेपी बदनाम होती, फिर उनको शिवसेना के साथ जाना पड़ा, नहीं तो वो शिवसेना को भी बाजू में रखते थे और एनसीपी को पांच साल के लिए तोड़ देते। क्योंकि इसका मैं आपको बोलता हूँ, 2019 में जो लोग 2014 में जा सकते थे वो 2019 के आखिरी में वो सब चले गए वहां पे टिकट के लिए, बराबर है कि नहीं? वो 2014 में ही जाते।
बरोबर।
तो आगे की पांच साल हमें पार्टी चलाने के लिए बहुत तकलीफ होता, ऐसा मुझे लगता है।
जिस तरह से पॉलिटिक्स की एक उथल पुथल हुई है तो कहीं ना कहीं इसमें कार्यकर्ता डैमेज हो गए, आपसी रिलेशन खराब हो गए, एक पार्टी से दो पार्टी बन गई, इस बारे में क्या बोलेंगे?
अब राष्ट्रवादी का तो मैं आपको बोलता हूँ कि मेरे घर में ये दो भाई, हम दो अलग अलग पार्टी में हैं। मेरे पप्पा शरद पवार साहब के साथ लास्ट पच, ला, गए पचास साल से है, उनके पर्सनल सेक्रेटरी है। आज भी वो अ, उनके यशवंतराव चव्हाण ऑफिस में बैठते हैं, वो रिटायर नहीं हुए। जैसे पवार साहब रिटायर नहीं हुए हैं, मुझे नहीं लगता है कि पवार साहब उन्हें रिटायर होने देंगे। और मेरा बड़ा भैया अजीत दादा पवार के गट में है और मैं अ, शरद पवार, शरद चंद्र जी पवार के गट में हूँ। लेकिन आज एक महीने से हमारे दोनों भाई में बातचीत नहीं है।
हम्म,
ऐसे बहुत सारे कार्यकर्ता है कि यहाँ यहाँ पे हमारे तालुका अध्यक्ष सुहास पाटिल सर थे, जो शिवसेना से हमारे पास दस साल पहले टिकट नहीं मिला तो हमारे साथ आए थे, जुड़े थे।
हम्म,
उन्होंने बहुत अच्छी तरह से ये तालुका बनाया था, राष्ट्रवादी का गढ़ बनाया था। मतलब उसके लिए हम टिकट भी मांगते थे, इलेक्शन भी लड़े हुए हैं। लेकिन आज हमें बहुत बड़ा दुख हो रहा है कि हमारे कार्यकर्ता, आज मैं मेरे भाई के साथ बात नहीं कर रहा हूँ, आज मेरे कार्यकर्ता, मैं तो देखो, मैं मैं राजनीति में बहुत लेट आया हूँ। नाइनटीन नाइनटी, दस जून नाइनटीन नाइनटी नाइन में हमारी पार्टी बनी थी। उस वक्त मेरे बड़े भाई जिलाध्यक्ष थे युवक के, उनके जिलाध्यक्ष रिटायरमेंट के बाद, उनकी उम्र होने के बाद मैं जिलाध्यक्ष बना था। लेकिन मैं इस तरह की कभी भी, हम एक महीना दो महीना हम, लेकिन हमने कभी कार्यकर्ता ने एक दूसरे के ऊपर आरोप नहीं किया।
बरोबर।
आज भी मैं यहाँ पे बोलता हूँ ना कि उज्जवल निकम जी के बारे में हम कुछ गलत नहीं बोलेंगे, लेकिन वर्षा गायकवाड़ क्या कर सकती है। लेकिन आज ऐसा हुआ है कि कार्यकर्ता एक दूसरे का मुंह नहीं देख रहा है।
ये नहीं होना चाहिए।
संदेश जी, जिस तरह से सेंटर गवर्नमेंट अगर बोला जाए बीजेपी पार्टी, नरेंद्र मोदी जी का एक नारा है अब की बार 400 पार, और आपकी महाविकास आघाड़ी का एक नारा है अब की बार तड़ी पार, तो इस बारे में आप क्या बोलेंगे?
देखो, महाविकास आघाड़ी के आघाड़ी के नेताओं का ऐसा करना कहना है तड़ीपार, ये तड़ीपार मुझे ऐसे नहीं लगता है कि भाजपा को तड़ीपार करना है। उनको भाजपा तक, भाजपा का जो आज दो जन नेतृत्व कर रहे हैं दिल्ली में, उनकी जो राजनीति है वो राजनीति को तड़ीपार करना है। भाजपा आज तक कांग्रेस ने कभी बोला नहीं है विपक्ष होना ही चाहिए। अगर विपक्ष नहीं रहेगा तो पक्ष वाले काम कैसे करेंगे, और पक्ष वालों के जो सत्ता में है उनकी गलतियां कौन पकड़ेगा।
तो काम नहीं, बरोबर,
नरेंद्र मोदी सर ने इतनी गलत तरीके से राजनीति की है, ऐसा मुझे लगता है। काम तो नहीं किए, एक भी काम मुझे ऐसा नहीं लगता है बेरोजगारी नहीं घटी है। पंद्रह लाख, ये तो मैं उसी वक्त बोलता था कि अगर पंद्रह लाख मोदी ने जो हवा फैलाई थी वो नहीं देना, वो तो नहीं देना है, मैं बोलता हूं। लेकिन उन्होंने ये घोषणा कैसे की? मैं आपको बताऊं कि अगर पंद्रह लाख हर एक के खाते में आते थे तो मेरे घर में जो काम वाली आती है वो काम करने आती थी।
बरोबर,
ये बीएमसी में जो कचरा उठा रहा है रास्ते पे, वो एक महीना काम में नहीं आएगा, मेरे पास ड्राइवर नहीं आएगा।
हम्म, बरोबर,
ये जो घोषणा थी यही सबसे बड़ी गलती थी बीजेपी की। वो नहीं दिया, वो तो दे ही नहीं सकते।
बरोबर,
और देना उन्होंने क्या बताना चाहिए था, मुझे ऐसा लगता है। देखो मैं तो बहुत छोटा कार्यकर्ता हूं, लेकिन मुझे ऐसा बोलना चाहिए था, मुझे ऐसा लगता है कि भाजपा ने उस वक्त ये बोलना चाहिए था कि देश के बाहर जो काला धन है वो मैं लाऊंगा और उसके ऐसे बेनिफिट हो गए कि हर एक भारतीय को उसके पंद्रह लाख के बेनिफिट्स मिलेंगे, ना कि आपके अकाउंट में आ गए। आपके अकाउंट में अगर आपके अकाउंट में अगर पैसा आएगा तो ये संतुलन बिगड़ जाता था।
मतलब गरीबों को एक सपना दिखाई जैसा।
नहीं नहीं, ये तो सपना गलत तरीके से दिखाया गया ना। मैंने आपको पहले ही बताया, ये गलत तरीके से सपना बताया। आज भी वो बता रहे हैं कुछ एक लाख आ, कुछ भी पैसा कुछ बढ़ा के देने वाले हैं, लेकिन आप क्या कर रहे हो, एक बाजू में आप किसान को राशन मुफ्त देने की बात कर रहे हो, घोषणा कर रहे हो या दे रहे हो। उसके पहले कांग्रेस के सरकार में वो सहूलत के दर में देती थी ना, उसको तो आपने बंद कर दिया, उसको ही चालू क्यों नहीं रखा आपने?
बरोबर।
जो गैस था वो गैस, वो स्मृति ईरानी जी थी, उन्होंने इतना बड़ा मुद्दा बनाया था। आज वही गैस 1100-1200 पार हुआ है। आप पाँच सौ रुपए का राशन दोगे और सात सौ रुपया गैस का लोगे, ये क्या मतलब है?
तो कहीं ना कहीं हिंदुस्तान की ये नागरिक हर कोई जान गए हैं कि ये एक सपना दिखाई जैसी बात थी। अब मुझे आप ये बताइए, मुंबई नॉर्थ सेंटर में जो रुझान चल रहा है तो इस टाइम पे यहाँ पे बीजेपी का है या महाविकास आघाड़ी का है, आप लोगों का क्या योजना है, आगे क्या काम करेंगे, इस बारे में कुछ आपको जानकारी है?
देखो यहाँ पे मैं आपको बोलता हूँ, लोकसभा में एक अच्छी कैंडिडेट लोग चुन के भेजेंगे वर्षा ताई गायकवाड़ के माध्यम से। उनको पंद्रह साल से राजकारण का एक्सपीरियंस है और उन्होंने महाराष्ट्र में मिनिस्टर मिनिस्टर में थे, उनके ऊपर कोई भी भ्रष्टाचार का आरोप नहीं है और एक औरत होके वो आज झेल रही है इतने बड़े, उसके पिताजी भी एक्सपायर हुए लेकिन वो भी बहुत नामचंद थे, बहुत गरीबी से आए हुए, बहुत अच्छी तरीके से। लेकिन वर्षा गायकवाड़ का हर एक तालुका में एक ऑफिस होगा, हर एक तालुका में हमारे जैसा कार्यकर्ता होंगे, उनको महाराष्ट्र सरकार में महानगर पालिका में जो अड़चने हैं वो हमारे पास आएंगे, हम वर्षाताई को बताएंगे और वो हमारे हमारे माध्यम से दिल्ली में जो हमारे लिए चाहिए, जो हाईवे पे आज आज देखो घाटकोपर में इतना बड़ा हादसा हुआ है, इसमें सेंट्रल गवर्नमेंट का कुछ कुछ तो परमिशन लॉ कुछ होना चाहिए था, मुझे ऐसा लगता है। देखो बेमौत बेचारे मर गए हैं, ऐसे बहुत सारे हादसे हुई है, बहुत सारे हादसे हुई है। तो वर्षाताई गायकवाड़ इनको उनको भी लोकसभा लोकसभा का ये नहीं है, मतलब एक्सपीरियंस नहीं है, लेकिन वो पप्पा के साथ छोटी सी बड़ी हुई है, वो मेरे से पाँच साल छोटी है, मैंने देखा है, मैं उनके पप्पा को बहुत अच्छी तरह जानता हूँ। एकनाथ गायकवाड़ फर्स्ट एमएलए थे, पहली बार एमएलए हुए थे, उस वक्त मैं उनको नहीं जानता था, लेकिन वो दूसरी बार उनको टिकट नहीं मिला था और मैं कोर्ट के सामने किसी काम से टाइपिंग टाइपिंग करने गया था, वहाँ मेरे बाजू में एकनाथ राव गायकवाड़ बैठे थे, वो स्टैम्प वेंडर थे, आपको मालूम है या महाराष्ट्र के या मुंबई के लोगों को मालूम है कि नहीं, वो स्टैम्प वेंडर थे और उस वक्त भी वो दो परसेंट पे स्टैम्प पेपर बेच रहे थे। मतलब उस वक्त की राजनीति और आज की आज की राजनीति में कितना फर्क आया आप देखिए। मैं आपको एक से एक टक्का बोलता हूँ, मुंबई की छः की सीट और एक नंबर से इधर से वर्षाताई गायकवाड़ जीत के आएगी और ये हमारे और महाराष्ट्र और मुंबई के लोगों के लिए बहुत अच्छा।
संदेश जी, मेरा आपसे आखिरी सवाल ये है कि 20 मई के दिन इलेक्शन है, तो यहाँ के खास करके नागरिकों को आप वोट कैसा डालना है उस बारे में कोई मैसेज देना चाहेंगे?
देखो मैं अभी मैं तो जिला में जिला समन्वयक हूँ, मैं तो फिर भी मैं मेरा ये एक ही तालुका पकड़ के बैठा हूँ, मैं यहाँ से ही सब तालुका सब बाकी पांच तालुका में भी हैंडल कर रहा हूँ। हमारे जिलाध्यक्ष है मिलिंद अन्ना कांबळे, वो भी हैंडल कर रहे हैं। तो हम लोग घर घर जा रहे हैं। हम लोग देखिए मेरे पास यहाँ पे उनका पर्चा पड़ा है, ये वो वर्षाताई तो नहीं आ सकती है, देखो ये पर्चा पड़ा है, ये पर्चा उनका घोषणा पत्र है, इनके माध्यम से हम ये घोषणा लेके हर घर में जा रहे हैं। ये आने वाली कांग्रेस की महाविकास महाविकास महाराष्ट्र की ऑल इंडिया पार्टी, आने वाली सरकार क्या क्या कर सकती है ये हम लोगों को अच्छी तरह बताते हैं। और जिस दिन वोटिंग होगी 20 तारीख को, उस दिन हम सुबह सात बजे से शिवसेना अनिल परब साहब भी यहाँ के विभाग प्रमुख माजी मंत्री, वो भी बहुत जोरदार काम कर रहे हैं। उन्होंने तो कसम खाई है कि वर्षाताई गायकवाड़ हमारी छोटी बहन है, उनको हम जिता के लाएंगे। और हम घर घर जाके लोगों को देखो, हम आज तक फ्राइडे जब निवडणूक आयोग ने दिया है उस वक्त तक हम प्रचार करेंगे, लेकिन 20 तारीख को हम लोगों को वोट करने के लिए बाहर, उस वक्त हम बोल नहीं सकते कि वर्षाताई गायकवाड़ को वोट करो, लेकिन जिनके जिनके घर में हमने ये पर्चा पहुंचाया उन लोगों के घर पे पहुंच के उनको याद दिलाएंगे कि आपका ये हक है, आपका ये मतदान है, ये आप दान कीजिए, जिससे ये हमारे देश की आगे की सरकार अच्छी तरह से चलेगी।
जिस तरह से संदेश धुवाली जी ने अपनी विचारधारा रखी है और ख़ास करके शरद पवार जी के बारे में जो भी गलतफहमियां चल रही थी वो दूर करी और किस तरह से यहाँ पे महाविकास आघाड़ी का रुझान है उस बारे में बताया है। तो आपको ये कैसा इंटरव्यू लगाया है हमारे कमेंट बॉक्स में जवाब दीजिए। जय हिंद, जय महाराष्ट्र।